सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप play store यूज़ करते हैं और play store से किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं तो आपको कुछ इस तरह से एरर देखने को मिलता होगा, can't install app. Can't install app का अगर एरर आपको देखने को मिल रहा है, आप किसी भी एप्लीकेशन को अगर इंस्टॉल करने का ट्राई कर रहे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है। यहाँ पर चार सॉल्यूशंस मैं आपको बताऊँगा, चार टिप्स मैं आपको बताऊँगा। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, आपकी जो प्रॉब्लम है इस वीडियो में सॉल्व होने वाली है और आप किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर पाएंगे, फिर आपको can't install app का एरर आपके play store पर देखने को नहीं मिलेगा। तो आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ, सिंपल से स्टेप्स को फॉलो कर लेना है और आपकी जो प्रॉब्लम है hundred and one percent solve हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना अपने play store पर आना है। play store में आने के बाद आपको अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है ऊपर की तरफ। यहाँ पर आने के बाद आपको सेटिंग्स देखने को मिल रहा है, नीचे की तरफ सेटिंग्स पर क्लिक करिए। देन यहाँ पर आने के बाद आपको सेकंड नंबर पर देखने को मिल रहा है नेटवर्क प्रेफरेंसेस, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है सबसे ऊपर ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपका जो यहाँ पर सिलेक्शन होगा आ, वो होगा आस्क मी एवरी टाइम या फिर ओवर वाईफाई ओनली। आपको सिर्फ सिंपल सा काम करना है, ओवर एनी नेटवर्क पर यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है और डन कर देना है। सिर्फ इतना सा काम आपको करना होगा। जैसे ही आप ये काम करेंगे और बैक आ जाइए। अब देखिए अपना जो व्हाट्सअप है, अपना जो play store है, उस पर किसी भी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर पाएंगे, फिर एरर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर एरर एज इट इज़ फिर भी बना हुआ है तो आपको क्या करना है फिर मैं आपको बता देता हूँ। सेटिंग्स में आइएगा, स्क्रॉल करिएगा, ऐप्स पर क्लिक कर लीजिएगा, देन उसके बाद मैनेज ऐप्स। अब यहाँ पर सर्च बार में आपको play store को सर्च कर लेना है। play store आ चुका है। अब यहाँ पर स्टोरेज पर क्लिक करिए, नीचे क्लियर डेटा है, क्लियर डेटा पर आइए और इसका क्लियर कैच कर दीजिए। सबसे पहले इसका क्लियर कैच करिएगा गाइज। जैसे आप क्लियर कैच करेंगे आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आप एक काम कर लीजिएगा, इसका क्लियर ऑल डेटा करके देखिएगा। जब आप इसका क्लियर ऑल डेटा करेंगे, आपकी जो मेल आईडी लॉगिन की होगी आपने play store से, वहाँ से आप लॉग आउट हो जाओगे, तो आपको फिर से वो लॉगिन लॉगिन करनी पड़ेगी, आपको ये काम करना पड़ेगा। तो आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पर ये काम करने से आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो आप एक काम करिएगा, सेटिंग में आने के बाद अपने मोबाइल की ऊपर सर्च में सर्च बार में लिखिएगा स्टोरेज, और यहाँ पर स्टोरेज जो आपके मोबाइल की स्टोरेज है उसमें आ जाइएगा और चेक करिएगा आपके जो मोबाइल की स्टोरेज है वो यहाँ पर कितनी खाली है।
जब आपके मोबाइल की स्टोरेज जो है भरी होती है तो आपको यहाँ पर ये एरर कभी-कभी दिखा देता है, या तो स्टोरेज फुल दिखाता है या फिर कभी-कभी can't install app का एरर आ जाता है। तो आप अपने स्टोरेज चेक कर लीजिएगा, अगर आपकी स्टोरेज भरी होगी तो भी एरर आपको आएगा ही आएगा। तो ये काम भी आप करके देख सकते हैं। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है तो आप आइएगा सेटिंग में, फिर से स्क्रॉल करिएगा, ऐप्स में आइएगा, मैनेज ऐप्स में आ जाइएगा और यहाँ पर फिर से play store को सर्च कर लीजिएगा। play store आ चुका है, ओपन करिएगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डेटा यूजेज, इस पर आइएगा। आपका यहाँ पर जो है मोबाइल डाटा और वाईफाई दोनों को आपको ऑन कर लेना होगा गाइज। यहाँ पर दोनों को ऑन करने के बाद आपको बैक आना है। आप देखेंगे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, ईजिली आप जो है किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर पाएंगे। सो गाइज बस आज की वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.